अब नवमा अध्याय निश्म बद ध्यान और दिनारी सरी रूप को लाखों करू प्रणाम सिरी मूरत को ध्यान करे सुरू करू ये काम सरन लउं जग दंबा की जो जग जन निमाय नवमें इस अध्याय में करियों मेरी सहाय भासा एसी होए भवानी जिसको गाएं सब जग प्रानी बंदों के पोस्प सबर्न है न्यारा रक्त पीते में स्तृत है सारा कांती जिन्न की शर्न समाना अस्त्र सस्त्र धरती है नाना सुन्दर अच्छी माला कर साजे पास अंको से बर मुद्रा विराजे अर्ध चंद्र आभू सन न्यारा मस्तक पर सोब ते अति प्यारा दिन नेत्र तेहूं लोके समारे सीश चरन तेरे धरे हमारे अति प्रशन राजा भै सुनी कथा चित लाए मुनिसेयों कहने लगे चरनन सीस नवाए रखते भी जिवद कता सुनाई सुनी कर हमे को अतिमन भाई अदिवुत चरित्र हमें बत लाया जो ना कभी हमने सुन पाया फिर त्रपती ना होए हमारी और सुनाओ कथा वो न्यारी अब आगे की कथा सुनाओ निसम सुंब का कर्म बताओ रखत बीज के मर जाने पर नीचे हो गए क्या उनके सर रिशी कहे तुम सुन लो भाई निसम सुंब तब क्रोध में आई रखत बीज और सेना सारी देवी ने पल भर में मारी सुन कर दैते बहुत घब डाए बाहें फड की क्रोध में आए निसम चलाले हाथी गोडा क्रोध में भर कर दान अब दोडा उनके साथ असुर थे भारी प्रधान सेना के अधिकारी आगे पीछे चल रहे बड़े असुर अधिकाए पार्ष भाग में भी चलें बन के दैत सहाए क्रोध से होट चवाएं सारे कुछ पल में जाएंगे मारे युद करन देवी से आए जिसकी सकती उन्हें चलाए पराक्रमी वो सुंब भी आया सेना को भी साथ में लाया मात्रगणों से युद की ठानी मूरख कितना है अग्यानी क्रोध के बस में दैत ते सारे सुंब के बस उन्हें के अधिकारे वह घोर संग्राम है भारी सन्मुख आई से ना सारी बाणों की करते हैं ब्रष्टी जैसे नास करेंगे स्रष्टी मिगों की भाती बाणे बरसाएं माता मंदे मंदे मुसिकाएं दोनोंने जो बान चलाए, चन्डिकाने वो तुरत हटाए सब बानों को काट गिराया, फिर माताने सस्त्र चलाया देवी ने जब किया प्रहारा, चुन चुन के सेना को मारा निशुमने लीती खीतल वारा, सिंग के मस्तक किया प्रहारा कालों का जो काल है भाई उस पर भी वो सस्त्र चलाई मूर्क असुर ये कितने भारी जगदमा से करते रारी मैया ने देखी तभी बाहन सिंग पे बार छुरप्र नामक बान से काटी धाल तलवार जिसमें आठ चांद थे भाई खंडे खंडे तलवार गिराई कटी ढाले और वो तलवारा असुर राज ले आया दुबारा किन्तु सामे ने जब ही आया देवी ने फिर चक्र चलाया दो टुकडे उसके कर दीने असुर खड़ा जो सकती लीने निशमी क्रोद से जलने लागा सूल उठा कर फिर वो भागा लेकिन जब नजिदी के है आया मुक्का से देवी ने गिराया सूल का फिर चूरन कर डाला गदा घुमा कर देत है चाला चंडी उपर गदा चलाई पर वो तुरत भस में हो जाई गदा त्रशूल को काट गिराई देत ने फिर फर सालिय उठाई जैसे ही फर साबो लाया बाण सम देवी ने चलाया बाणों से घायल कर दीना देवों पर उपकार है कीना निसुम्ब था वो सुम्ब का भाई गिराधरा पर वो आत ताई सुम्ब ने देखा अपना भाई बहुत क्रोध तब उसको आई उत्तम रत उसने है सजाया अंबा से लड़ने को आया उत्तम आयुद उसने धारे सेना सारी लई सहारे अश्ट बुजा की सोभा पाए सब आकास को जो ढख जाए उसको आकर देखे के माई संख को माता रही बजाई और धन उसकी प्रतंचा चड़ाई अतंत दुस्षे सब्द सुनाई साथी घंटा ऐसे बजाए दैट्यों को जो बहुत डराए देवी ऐसा सब्द सुनाई संपुन दिसा ब्यापत हो जाई जैट्यों के सब तेज को माईया संख नाद से नश्ट करईया तदनंतर दिया सोर सुनाई सिंग ने भारी दहाड लगाई जिसको सुन कर देते हैं भागे इधर उधर वो देखन लागे बड़े बड़े गजराज भी भाई महान मद को दूर कराई दसो दिसाएं गुंज है भाई धर्ती और आकास कपाई फिर काली ने नव में उचल कर दोनों हात पट के प्रतिवी पर सब्द भयांकर हुआ है भारी काप गए सब नर और नारी पहले जो दिया सब्द सुनाई इसी सब्द से सब दब जाई तक पश्चात की बात है इसे भी दूती ने आए अट्ट हास कीना बड़ा दैतों को रही डराए अट्ट हास कीना बड़ी भारी दैतों को था मंगल कारी सब्द की आमाताने भारी थर्रा उठी वो से ना सारी किंतु सुंब को क्रोध है आया तब देवी ने लक्ष घुमाया सुंब को लक्ष करे कल्यानी फिर बोली गर जाने सीवानी अरे दुरात्मन खड़ा तू रहना सस्त्रों का पहरां गहना तबी आकास में देविता सारे जै हो जै हो करी के पुकारे सुंब को बोजै कार न भाई अतन्त भयानक सक्ती चलाई जौलाओं से योगत थी भाई अगनी में परवत समय आई देखिके सक्ती को महमाई भारी लूके से वो हटाई सक्ती पर फिर सक्ती चलाए अग्यानी क्यों समझ न पाए सिंग नाद जब सुंब ने कीना कीन लोके को गुझा ही दीना उसकी प्रती दुनी से भाई सब्द भयानक दिया सुनाई जुद हुआ है तब अतिभारी दोनों तरप से हुई तक रारी सुंब चलाए बान जो सारे काट काट देवी ने डारे देवी ने जो बान चलाए सुंब भी उनको काट गिराए सुंब को मईया खेल खिलाए जैसे कट पुतली को नचाए चंड का माता क्रोध में आई सुल सुंब पर दियो चलाए सुल अगात को सह नहीं पाई तन की मूरचा सुंब को आई इतने मेहीनी सुंब भी भूमी से उठ जाए दन साथ में ले लिया युद करन को आई दन से बान तब उसने चलाए दस हजार बाहें फैलाए अधिक चक्र चब दैबत चलाए आच्छा दिति करी चंडी माई जो है सब की सक्ती माई उस सक्ती पर चक्र चलाए पुस्प के ऊपर पुस्प चड़ाए कौन समर में उसे बताए ब्रह्मा बिस्महेस ने पाया न जिसका पार उनको समझे देत वो बस एक अबला नार दोरिगा में पीडा हरने वाली कुपित भई तब वो महकाली बानों और चक्रों से मैया सब चक्रों को काट गिरईया देखनी सुम्ब गदाले दोडा सबर नहीं करता है थोडा चंडी ने तलिवार चलाई तुरत गदा को काट गिराई देवों को पीडा देने वाला सूल हात में उसने समाला सूल हात में देख के माई सूल से मारन उसको धाई चंडी का हो गई अतिविक किराली सूल से छाती छेद ही डाली बिद्र निचाती हो जाने पर पुर्स रूप तब आया निकल कर खड़ी खड़ी रहना बही पुर्स रहा ललकार सुन कर देवी हस रही काल को रहा पुकार खड़ी हात में ले लियो दुर्गती समनी माई निशुम का मस्तक काट कर धरा पे दियो गिराए फड़की रहा था देते वो भारी आज गिरा वो धरा पे हारी तद नंतर की बात सुनाऊं आगे की अब कथा सुनाऊं सिंग राज दाणों से पकड कर असरों को खाता है जकड कर कुछल कुछल कर बो खा जाए गरदन के वालों को हिलाए बड़ा भयान के दस है भाई काली सी विदूती भी आई देचों का भग्चन कर डाला जिनिके गले पड़ी मुन माला कितने को मारीने मारे छिन्द भिन उनको कर डारे ब्रह्मानी के जल से भाई कितने देच नश्ट हो जाई माहिश्वरी त्रिशूल चलाए कितनों को सुरूलो के पठाए छिन्द भिन करे धारा साई रण में विच्चरे सब महमाई बाराही के थूथन चलते जो भी दैती राह में मिलते कितनों को प्रत्वी पर डाला और कच्चू मरे उनका निकाला देश्ण मिने भी चक्र चलाया टुकडे टुकडे करिके गिराया अंद्री ने तब बजर चलाया कितनों के प्राणों को उडाया कुछ मारे कुछ बच गए कुछ बने सिंग का ग्रास कुछ रण से भागे तभी नहीं बचने की आस इस प्रकार निसुंब को मारा और सारी सेना को संहारा जब जब कष्ट पड़े भगतों पर तब तक प्रगट भई तुम्हें आकर दासी विमिला टेर लगाए जल्दी मुसे को दरस दिखाए विमला देवी दासी तुम्हारी चर्णों में रखना मात हमारी सबसे पहले वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें सेयर करें धन्यवाद